आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ chocolate cupcake की रेसिपी। ये देखिए, ये कितने सॉफ्ट, स्पंजी और मॉइस्ट हैं। इन्हें बनाना बहुत ही आसान है, खाने में ये बहुत टेस्टी होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इन्हें बनाना। इसके लिए हम एक बोल लेंगे और इसमें डालेंगे आधा कप हल्का गर्म दूध। ये एक सौ पच्चीस एम एल है, लूक वार्म होना चाहिए। इसमें हम आधा कप पाउडर शुगर ऐड करेंगे। नॉर्मल चीनी को मिक्सी में पीसकर उसका पाउडर बना लें, ये आधा कप है। इसमें one fourth cup refined oil add करेंगे, ये सिक्सटी एम एल है। इसमें आधा छोटा चम्मच वनीला एसेंस ऐड करेंगे। सारे वेट इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, एक मिनट तक मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें एक छलनी लगाएंगे और ड्राई इंग्रेडिएंट्स छानेंगे। ये एक कप मैदा है, ये दो सौ पचास एम एल का कप है, ये डेढ़ सौ ग्राम मैदा है। दो पिंच सॉल्ट ऐड करेंगे, एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर और one four teaspoon baking soda, दो बड़े चम्मच कोको पाउडर। अब सारे इंग्रेडिएंट्स को इस तरह से छान लेंगे। ये देखिए, ये मैंने सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स छान लिए। अब हम इन्हें मिक्स करेंगे इस तरह से, एक ही डायरेक्शन में धीरे धीरे मिक्स करेंगे। ये देखिए, इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अगर आपको ये थोड़ा सा भी गाढ़ा लगता है तो इसमें थोड़ा सा दूध ऐड कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच वाइट विनेगर ऐड करेंगे और हल्के हाथों से इसे भी मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा या पतला नहीं होना चाहिए। अब इस तरह के कपकेक मोल्ड्स ले लेंगे। अगर इस तरह के नहीं है तो आप इस तरह की छोटी छोटी स्टील की कटोरी ले सकते हैं। इन्हें ऑयल से ग्रीस कर लें या आप डिस्पोजेबल पेपर कप्स भी ले सकते हैं। अब हम इन्हें फिल कर लेते हैं। ये देखिए, सिर्फ हाफ कप फिल करेंगे, थोड़ा सा स्पेस इन्हें राइज होने के लिए छोड़ देंगे। अब हम इन्हें ओवन में रख देंगे। थोड़ा सा टैप करके प्री हीटेड ओवन में एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस पे पंद्रह मिनट के लिए बेक करेंगे। आप इन्हें चाहें तो कढ़ाई में भी बेक कर सकते हैं पच्चीस मिनट के लिए, बिल्कुल लो फ्लेम पे। ये देखिए, ओवन वाले बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। मैंने इन्हें पंद्रह मिनट बेक किया था। एक टूथपिक इंसर्ट करके देखेंगे। ये देखिए, टूथपिक बिल्कुल क्लीन निकली है, इसका मतलब ये अच्छे से बेक हो चुके हैं। इन्हें थोड़ा ठंडा होने देते हैं। ये देखिए, आधा घंटा हो चुका है और ये अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। मैं आपको इन्हें डीमोल्ड करके दिखाती हूँ। ये देखिए, कितने सॉफ्ट, स्पंजी और मॉइस्ट बने हैं। बहुत ही टेस्टी होते हैं ये खाने में। आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स में लिखकर बताएं। Thanks for watching.